बाजार में सत्रह फरवरी को सीमेंट शेयरों का जलवा रहा। क्यों दौड़ रहे हैं सीमेंट शेयर, इस पर बात करते हुए सी एन बी सी आवाज़ के यतिन मोता ने बताया कि एंटिक रिसर्च की एक रिपोर्ट ने सीमेंट शेयरों में जोश भर दिया है। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि देश में सीमेंट की कीमतें पंद्रह रुपए प्रति बैग बढ़ सकती हैं। तीन से चार महीनों के बाद सीमेंट की कीमतों में बढ़त देखने को मिल सकती है। सूत्रों के हवाले से मिली जानकारी के मुताबिक दक्षिण और पश्चिम भारत में कीमतों में सबसे ज्यादा बढ़ोतरी देखने को मिली है। सीमेंट की कीमतों में बढ़त पूरे सेक्टर के लिए पॉजिटिव ट्रिगर का काम कर रहा है। सूत्रों का ये भी कहना है कि उत्तर, सेंट्रल और पश्चिम भारत के डीलर्स को सीमेंट की कीमतों में बढ़त कायम रहने का भरोसा है। इस बीच मूडीज इन्वेस्टर सर्विसेज का भी मानना है कि फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस से फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार चौबीस में भारत में सीमेंट की मजबूत मांग देखने को मिलेगी। आउटलुक ने सत्रह फरवरी को सीमेंट शेयरों में जोश भर दिया। सत्रह फरवरी के कारोबार में बी एस ई पर Shree Cement, UltraTech Cement, Heidelberg Cement India, Ambuja Cements, Ramco Cements, J K Cement, Star Cement और Sagar सीमेंट्स के शेयर दो से सात फीसदी की बढ़त के साथ बंद होने में कामयाब रहे हैं। मूडीज की इस रिपोर्ट के मुताबिक भारत में सीमेंट प्रोडक्शन फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तेईस और चौबीस में लगभग छह से आठ फीसदी बढ़ने का अनुमान है। इस रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि मार्च दो हज़ार बाईस को खत्म फाइनेंशियल ईयर में भारत के सीमेंट उत्पादन में इक्कीस फीसदी की तेजी देखने को मिली थी। रेटिंग एजेंसी का मानना है कि भारत के बुनियादी ढांचे पर बढ़ता देश, बड़े पैमाने पर चलाई आवासीय परियोजनाओं और व्यापक आर्थिक विकास सीमेंट की मांग में लगातार तेजी बनाए रखेंगे। मूडीज का कहना है कि हाउसिंग सेक्टर की बढ़ती मांग सीमेंट की मांग में बढ़त की मुख्य वजह रहेगी। सीमेंट की कुल मांग में साठ से पैंसठ फीसदी हिस्सेदारी हाउसिंग सेक्टर की ही होती है। इसके अलावा सड़क और इंफ्रास्ट्रक्चर परियोजनाओं की तरफ से भी सीमेंट की भारी मांग आएगी। सीमेंट निर्माताओं की तरफ से किया जाने वाला क्षमता विस्तार भी इस बात का संकेत है कि आगे सीमेंट की मांग में मजबूती देखने को मिलेगी। सीमेंट बनाने वाली दिग्गज कंपनी अल्ट्राटेक सीमेंट ने छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में क्षमता विस्तार की घोषणा की है। कंपनी ने छत्तीसगढ़ के हिरमी में और उड़ीसा के कटक में बड़ी क्षमता के साथ काम करना शुरू भी कर दिया है। श्री सीमेंट भी फाइनेंशियल ईयर दो हज़ार तीस तक अपनी उत्पादन क्षमता बढ़ाकर आठ करोड़ टन करने की बात कर रही है। बता दें कि Moneycontrol पर दिए गए विचार एक्सपर्ट्स के अपने निजी विचार होते हैं। वेबसाइट या मैनेजमेंट इसके लिए उत्तरदायी नहीं है। यूजर्स को Moneycontrol की सलाह है कि कोई भी निवेश निर्णय लेने से पहले सर्टिफाइड एक्सपर्ट की सलाह लें।
Do you know में आज हम बातचीत करने वाले हैं पेंट स्पेस की मेगा कंपनी बर्जर पेंट्स के बारे में। दरअसल बर्जर पेंट्स से जुड़े हुए कई सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट हैं, लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग फैक्ट पहले तो इस कंपनी के नाम के साथ ही शुरुआत करते हैं, जहां पर इस कंपनी का जो नाम है वो कंपनी के एक्चुअल ओनर लुइस बर्जर के नाम पर रखा गया था।
दो सौ बासठ साल पहले इस कंपनी की शुरुआत हुई थी और ये कंपनी जर्मनी से शुरू हुई थी और धीरे धीरे मल्टीपल एक्विजिशंस और मर्जर्स के थ्रू होते होते यहाँ तक की स्थिति में पहुंची है। इसके अलावा कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट में यह भी है कि ये दुनिया की चौदहवीं सबसे बड़ी पेंट कंपनी है, एशिया की चौथी सबसे बड़ी पेंट कंपनी है और भारत की दूसरी सबसे बड़ी पेंट कंपनी के तौर पर शुमार है और करीब करीब पंद्रह से लेकर बीस परसेंट के आसपास का मार्केट शेयर अपने स्पेस के अंदर कमांड करती है। हालांकि जो लीडर है उसका हाफ मार्केट शेयर है, लेकिन फिर भी कंपनी का एक स्ट्रॉन्ग मार्केट शेयर अभी भी कमांड करती है। बर्जर पेंट्स इंडिया में करीब करीब निन्यानवे साल पहले से कामकाज कर रही है और एक इंटरेस्टिंग पार्ट ये भी है कि निन्यानवे साल पहले इसका नाम था हैडफील्ड इंडिया, जिसके साथ इसने शुरुआत की थी कोलकाता में और वहां से धीरे धीरे फेरबदल होना शुरू हुआ। Hero MotoCorp, Royal Enfield, Ashok Leyland, Tata Motors, T V S, Yamaha, साथ ही साथ Hero group, Honda group, Bajaj group, ये सब वो ग्रुप्स हैं जो कि बर्जर पेंट का पेंट यूज करते हैं और अलग अलग व्हीकल्स जो हैं कंपनी के वो इन प्रोडक्ट यानी बर्जर के प्रोडक्ट्स के जरिए आप मार्केट में देख भी पा रहे हैं।